डर का पता नहीं, खौफ बिठा देंगे। और माही भाई ने कहा बैटिंग तो आने दो, माहौल उठा देंगे। और माही भाई ने माहौल उठा भी दिया।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
पूरा Lucknow ऐसे चीख रहा था, माही माही माही। भाई दिल्ली तक आवाज आई यार, नोएडा में स्टूडियो है मेरा, पूरा गूंज रहा था आवाज। देखो मजाक से हटके, पर माही भाई का बल्ला जिस तरीके से चल रहा था, यह है अपडेटेड 2.0 वर्जन महेंद्र सिंह धोनी। और माही ने जो शॉट लगाया वो छक्का मोहसिन खान को, मैंने माही भाई को पिछले 15 साल के करियर में ऐसा शॉट मारते हुए नहीं देखा यार। ये कौन से माही है? ये अपडेटेड माही है भाई। देखो 15 साल का करियर मैं अपना बता रहा हूं, जब से मैंने होश संभाला, माही भाई का मत ले लेना। एक तो तुम मारने के लिए बहुत तैयार रहते हो। माही भाई की बात हो रही है तो सिर्फ माही भाई के मैंने देखा है, ये अपनी बात बता रहा हूं।
अच्छा।
कमाल की बैटिंग और गजब के फॉर्म में है। और मुझे लगता है माही भाई को यार वर्ल्ड कप भी खेलना चाहिए। जो भी ये एग्री कर रहा है कमेंट में जरूर लिखना यार, क्योंकि लिखोगे तभी तो समझ में आएगा ना कि आप भी मेरी तरह सोच रहे हो।
सही बात है।
बाकी सोच से इस बार के सीजन में आपके सोच बिल्कुल फ्लॉप हो जाएगा, क्योंकि जो आप सोच रहे हो वो ऐसा होना ही नहीं है। हम सोच रहे थे CSK आसानी से मैच जीत जाएगी, Lucknow वाले ने कहा कि रुक भाई रुक, थम जा, हमारे हाथ में भी बल्ला और वही खून दौड़ता है नसों में, जो माही भाई के नसों में। KL rahul ने बोला कि हम हैं अभी जिंदा और हम बताएंगे तुम्हें कि कैसे रन चेज करते हैं। चेज मास्टर भरे विराट कोहली हो, लेकिन हम भी तो कप्तान हैं, पागल थोड़ी ना है, पैसे दिए हैं भाई, खेलेंगे। और KL rahul ने कुछ अलग ही खेला, क्योंकि माहौल जो उठाया था माही भाई ने, इन्होंने पूरा माहौल का पैकअप कर दिया यार।
क्यों हिला डाला ना?
बंदे ने 100 रन से प्लस की पार्टनरशिप कर दी और डीकॉक को साथ में खिलवा लिया। डीकॉक खुद कह रहा है कि नहीं भाई मुझसे नहीं होगा, केएल भाई कितना भागूंगा, इतना पैसा में इतना ही परफॉर्मेंस मिलेगा। 20-25 से ज्यादा उसका नहीं था, 20-25 में उसको कह रहा था एक बार कि भाई मुझे 50 हो गई है मान लो, क्योंकि इतना पैसा नहीं दिया आपने। मिचेल स्टार्क, पैट कमिंस को देखो ना कितना कितना दिया है हमारा। पर भाई जिस तरीके से KL rahul ने उन्हें खिलाया कि भाई ऐसा है खेलना पड़ेगा, साथ में खिलाया। और ये होती है कैप्टन की बात कि अपने साथ साथ अगला जो आपका आउट ऑफ फॉर्म बल्लेबाज है, ओपनर है और जिसमें दमखम है, उसको भी चलाना, क्योंकि इस तरीके से फोड़ना चालू करा KL rahul ने कि रिक्वायर्ड रन रेट जो था ना वो करंट रन रेट से नीचे आ गया था, मतलब वहां कुछ करने की जरूरत ही नहीं थी।
हैं? ये क्या हो गया? ये, ये, ये क्या सुन रहा हूं मैं?
100 प्लस की पार्टनरशिप हो गई थी और विकेट लेस जा रही थी CSK. माही भाई भी विकेट के पीछे से कह रहे थे गेम कैसे बदलूं समझ नहीं आ रहा, ये बॉलरों को क्या हो गया है, क्योंकि बॉलरों को ये सिर्फ कुटाई करी है दोनों ने। डीकॉक मार रहे थे, KL rahul मार रहे थे और रन इतना बड़ा था ही नहीं। और थैंक्स टू जडेजा, क्योंकि जडेजा ने 40 गेंदों पे 57 रन बनाए 140 के स्ट्राइक रेट से। भाई आजकल टी ट्वेंटी में 200 के स्ट्राइक रेट से नीचे मात नहीं बननी। आप जब 40-50 बॉल खेल जाते हो ना तो आपको 200 का हिसाब रखना पड़ेगा, क्योंकि आपको बॉल नहीं फुटबॉल नजर आता है फिर। पर जडेजा ने बल्ला ही नहीं चला पाए।
सीखो।
सीखो जिंदगी में सीखो।
तो क्या आपको भी ipl के मैचेस से पैसा बनाना है और अपने महंगे महंगे शौक को पूरा करना है? तो राहुल दादा के telegram channel को ज्वाइन कर लो, आप हर दिन प्रॉफिट करना शुरू कर दोगे। हर मैच में आपको मिलेगा कौन सी टीम टॉस जीतेगी, कौन सी टीम मैच जीतेगी, सेशन क्या बनेगा, ड्रीम इलेवन की team, small league, grand league. कल csk वर्सेस Lucknow वाले मैच में इनका प्रेडिक्शन था कि Lucknow ये मैच जीतेगी और जीती भी। साथ में छह ओवर में क्या स्कोर बनेगा, दस ओवर में क्या स्कोर बनेगा, बीस ओवर में क्या स्कोर बनेगा, ये बंदा लाइव मैच के दौरान अपने टेलीग्राम पे बता रहा था और वही सेम टू सेम मैच में हो भी रहा था। इनके telegram channel को ज्वाइन करो और इनको अच्छे से फॉलो करो, फिर खुद आप रिजल्ट देख लेना इनसे आपको कितना ज्यादा प्रॉफिट होगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चेक करो एक बार। मैं खुद पर्सनली इनको फॉलो करता हूं और हर दिन कमाता हूं। ipl के अभी तक चौंतीस के चौंतीस मैचेस पास हुए हैं और बैक टू बैक इनके सारे मैचेस पास होते हैं और सिर्फ बोल नहीं रहा हूं, आप भी जाकर चेक कर दो एक बार। और साथ साथ इनका WhatsApp नंबर स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा, तो आप वहां से इनको WhatsApp पे भी मैसेज कर सकते हो, तो ज्वाइन करना मत भूलना। जो नए नए आ रहे थे, मोइन अली ने बल्ला चला दिया, माही भाई ने बल्ला चला दिया, पर जडेजा कह रहे थे कि फिफ्टी मार दिए, तलवारबाजी कर दी, अपना काम खत्म। जडेजा का वो बल्ला वो लय नहीं दिखा और मुझे लगता है कि ये सबसे बड़ी मिस्टेक हो गई csk के कि क्यों भाई क्यों करा ये छेड़छाड़। अरे शिवम दुबे रखता तो था दम, उधेड़ दे रहा था वो बॉलरों को, और दुबे को आपने पोजीशन चेंज कर दी, चौथा पोजीशन दे दिया भैया जडेजा को। पांचवें पे दुबे जी आए और दुबे जी ने कहा कि ये पोजीशन हमें पसंद नहीं आई, भाड़ में जाओ, हम नहीं खेल ले।
बड़ा हरामी हो बेटा।
दुबे जी कब आए कब गए पता नहीं है। और भाई जिस तरीके से स्काई एमआई के लिए नहीं खेल पाते ना, तो एमआई का जो हाल होता है वैसे ही कहीं ना कहीं दुबे भैया नहीं खेलेंगे तो csk का हाल हो जाता है। अब किसने सोचा था कि Lucknow में जो बॉलिंग है, आप मैट हेनरी को खिला रहे हो, कहीं ना कहीं वो जूझ रहे हैं, अभी स्ट्रगल कर रहे हैं अपने बॉलिंग परफेक्ट बनाने के लिए, क्योंकि मयंक यादव ने उसका अलग ही कॉम्बिनेशन दे दिया था। 155-50 से लेके बंदा है सही लाइन लेंथ से जब चाहिए था KL rahul को तब विकेट निकाल के दे रहा था। वो इंजर्ड है, और जब वो इंजर्ड है तो KL rahul को समझ नहीं आ रहा कि किसको लेके आए, क्योंकि जो आ रहा है सिर्फ मार खा रहा है, जीता जीता है मैच हरवा के जा रहा है।
हाँ, ये समस्या है रे।
पर आज जडेजा का साथ और KL rahul के दिमाग ने यह मैच Lucknow को जिता दिया, क्योंकि जडेजा ने बहुत स्लो खेला भाई।
गद्दारी कर बे।
आज के टाइम पे ओडीआई के लिए वो आपका स्ट्राइक रेट ठीक है, टी ट्वेंटी के लिए नॉट एक्सेप्टेबल, क्योंकि इसी की वजह से csk जैसी ऐसी खतरनाक बैटिंग लाइनअप ने सिर्फ एक सौ छिहत्तर रन ही बोर्ड पे लगाए। एक और उलटफेर कर रहे हैं, वो रहाणे से ओपन करवा रहे हैं, गायकवाड़ को वन डाउन खिला रहे हैं। भैया गायकवाड़ को ओपन खिलाइए, रहाणे ने अच्छा खेला नो डाउट, लेकिन वो वन डाउन अच्छा खेलते हैं और गायकवाड़ ओपन में अच्छा खेलते हैं। कभी-कभी नंबर का गेम भी ना लक के साथ मिक्स होता है और cricket is all about luck, तो लक होगा तभी काम बनेगा।
बात तो सही है।
बाकी एक सौ छिहत्तर रन का पीछा करने उतरी Lucknow और Lucknow ने कहा कि ये तो हमारे लिए बाएं हाथ का खेल है, सॉरी क्योंकि धुआंधार बल्लेबाजी करी दोनों ने।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
KL Rahul तो आउट ही नहीं हो रहे थे और मार भी तेज तेज रहे थे, छक्का चौका सब मारा। पिछले मैच के हीरो पथिराना को इतना मारा कि वो कह रहे थे कि मुझे नहीं पता, मुझे नहीं खेलना भाई भाई माही भाई ये बांग्लादेश की तरह मुझे पीट रहे हैं जब मैं श्रीलंका की वर्दी से खेलता हूं। क्यों मार रहे माही भाई, आप बचाओ। माही भाई ने कहा हमें नहीं पता भाई, आज हमारे बल्ले चल गए हैं, हमने अपना शो दिखा दिया, दर्शक खुश है, आप अपने हिसाब से देख लो। सबको मार पड़ी, बॉलर ऐसे बिल्कुल ही चेन्नई के ऐसे लग रहे थे कि विकेट निकालना मुश्किल हो रहा है, तो वो रन क्या बचाएंगे। लास्ट में जाके विकेट लिया, डिकॉक का लिया, KL Rahul का लिया, लेकिन तब तक मैच पूरा निकल चुका था। पूरा ना आए वो और तेज खेल गए, गेम में कुछ बचा नहीं था, एक तरफा मुकाबला ये Lucknow जीत गई। देखो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि CSK मैच जीतेगी, अगर Lucknow जीते तो बहुत फाइट होगा, एकदम कांटेदार मुकाबला होगा, ट्विस्ट एंड टर्न होगा, up and down roller coaster, ऐसा कुछ एंटरटेनमेंट मिलेगा, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। और ये बात मुझे बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि पहली बार CSK डिसीजन की वजह से हार गई।
क्या बात कर रहे हैं?
हाँ मानता हूं मेरी छोटे मुंह बड़े बात वाली बात हो जाएगी, गाली वाली भी दे दोगे तुम लोग, लेकिन यार ये सच है। ये बहुत बुरा हो गया क्योंकि जो चेंजेस किए ना इन्होंने बैटिंग ऑर्डर में, वो एक काम खराब कर गया।
देखिए सर अभी हम कुछ नहीं बता सकते हैं आपको हम डिस्प्रेशन में अभी हैं।
भाई आप देखो ना, एक तो समीर रिजवी, इस पे बात करेंगे यार, आपको मौका मिला है, बहुत नाम हुआ था इसका कि एक अलग ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्लेयर है, और आउट किस पे हो रहा है? कुणाल पांड्या, उसकी गेंद पे कोई आउट होता है भाई?
शाबाश।
हाँ रहाणे भी हुआ था, पर देखो ना वो भाई उम्र भी तो हो गई उसकी, उसका चलता है। तुमको बीच पिच पे लाके खड़ा कर दिया। भैया मारने गए तो देख के मारो ना, थोड़ा टाइम लो, स्टार्टिंग में ही आके मारने लगे, महेंद्र सिंह धोनी समझ लिया होगा खुद को। भाई रिजवी, मौका बहुत मुश्किल से मिलता है, उसको भुनाने की जरूरत है, आपको थोड़ा वक्त बिताने की जरूरत है। और अगर रिजवी का बल्ला दो चार ओवर चल जाता ना तो गेम थोड़ा सा कुछ अलग हो जाता, क्योंकि वही जो ड्यूरेशन था ना, जब जडेजा और मोइन अली खेल रहा था, तीस पैंतीस बॉलों पे कोई बाउंड्री नहीं आई थी और प्रेशर वहीं बढ़ गया था। वो तो थैंक्स टू माही भाई की एक सौ छिहत्तर तक पहुंची CSK, वरना मुझे लग रहा था डेढ़ सौ रन भी बनाना मुश्किल हो रहा था जिस तरीके से बल्लेबाजी हुई है CSK. बाकी KL Rahul इस खतरनाक परफॉर्मेंस की वजह से बन गए प्लेयर ऑफ द मैच और डिजर्व भी करता है बंदा।
सही बात है।
तो कल मैच है दिल्ली में, दिल्ली वर्सेस हैदराबाद। बाकी हैदराबाद गजब के फॉर्म में है, बैटिंग बॉलिंग सब खतरनाक फॉर्म में है, सारे रिकॉर्ड्स अपने नाम पे दर्ज कर रही है। लेकिन मुझे लगता है कि दिल्ली फाइट देगी और बहुत तगड़े लेवल पे देगी, क्योंकि जिस तरीके से कुछ मैचेस दिल्ली के बॉलर्स ने दमखम दिखाया है, ऋषभ पंत के अलग ही कॉन्फिडेंस है और वो गेम को कहीं से भी पलटा सकते हैं। और दिल्ली में है तो दिल्ली वाले हैं, दिल्ली को ही सपोर्ट करेंगे। बाकी आप किसको सपोर्ट करोगे कमेंट में जरूर बताना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.